आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, welcome to Doubtnut. Our question is, there are three sections A, B and C in a class. Every section has some boy and some girl students in it. Probability of a girl being selected when one student is selected randomly from section A is 2 by 5, that from section B is 4 by 9 and that from section C is 5 by 9. If the ratio of total number of students in sections A, B and C is 10 ratio 12 ratio 9, then what is the probability of a girl being selected when one student is selected randomly from the students from all the three sections together? चार ऑप्शंस गिवन है और इस क्वेश्चन को करते हैं हम लोग सॉल्व। यहाँ पर बताया जा रहा है तीन सेक्शन है, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। अब यहाँ पर एक तरफ लिखते हैं हम लोग गर्ल्स कितनी है और एक तरफ यहाँ पर टोटल स्टूडेंट इन सेक्शंस में कितने हैं। तो पहले में गर्ल सेलेक्ट करने की probability टू बाई फाइव है, अगर गर्ल टू है तो टोटल फाइव स्टूडेंट है। और सेक्शन बी में गर्ल की probability फोर बाई नाइन, यानी अगर इस सेक्शन में चार गर्ल हैं तो टोटल स्टूडेंट होंगे नाइन। इसी तरह सेक्शन सी में अगर गर्ल फाइव हैं तो टोटल स्टूडेंट नाइन हो जाएंगे। अब यहाँ पर जो टोटल स्टूडेंट्स हैं ये रेशियो गिवन है, टोटल स्टूडेंट्स का रेशियो, टोटल स्टूडेंट्स का रेशियो है सेक्शन ए, बी और सी में टेन, ट्वेल्व और नाइन का। अब यहाँ पर रेशियो देखते हैं तो फाइव नाइन नाइन है, तो इस रेशियो को करते हैं बैलेंस। तो यहाँ पर हम करेंगे सबसे पहले वन और वन और वन का रेशियो, तो फाइव और नाइन इनका एलसीएम लेंगे फोर्टी फाइव, तो इसको फोर्टी फाइव बनाने के लिए यहाँ नाइन से मल्टीप्लाई और यहाँ पर फाइव से मल्टीप्लाई, यहाँ पर भी फाइव से मल्टीप्लाई। अब रेशियो बन गया one is to one is to one का। अब हमें चाहिए टेन ट्वेल्व नाइन का रेशियो, तो इसके लिए टेन से मल्टीप्लाई, ट्वेल्व से मल्टीप्लाई और यहाँ पर नाइन से मल्टीप्लाई। यहाँ पर अब इसको सिंपल रखने के लिए यहाँ तीन से काट सकते हैं, तीन बार, तीन से चार बार और ये तीन से तीन बार, फिर पाँच से एक बार, पाँच से एक बार और ये पाँच से दो बार। तो थ्री इंटू टू यहाँ मल्टीप्लाई करना होगा सिक्स का, वन इंटू फोर यहाँ पर सेक्शन बी में फोर का, one into three section C में थ्री का मल्टीप्लाई। तो अब यहाँ से हम निकाल लेते हैं टोटल जो गर्ल्स है हमारे पास वो कितनी है।
टोटल गर्ल्स। टोटल गर्ल्स के लिए सेक्शन ए में सिक्स का मल्टीप्लाई करना है तो six into two twelve girls section A से plus four into four sixteen girls section B से plus three into five fifteen girls section C से। इन सभी को करेंगे ऐड तो ये हो गया फोर्टी थ्री। फोर्टी थ्री गर्ल्स हो गई पूरे कॉलेज में। अब इसके बाद निकालते हैं हम टोटल students. टोटल students यहाँ से six into five thirty student पहले सेक्शन में plus four into nine thirty six student दूसरे सेक्शन में plus three into nine twenty seven student तीसरे सेक्शन में। टोटल स्टूडेंट आ गए हमारे पास नाइन्टी थ्री। अब बोला जा रहा है पूरे कॉलेज से अगर हम एक गर्ल सेलेक्ट करते हैं तो उसकी probability कितनी होगी, तो रिक्वायर्ड probability बराबर टोटल नंबर ऑफ गर्ल्स 43 पूरे कॉलेज में डिवाइड बाई टोटल students पूरे कॉलेज में 93। ये हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। अब मैच कर लेते हैं अपने options. So option number D 43 upon 93 will be the right answer. Okay, thank you so much guys, मिलते हैं अब नए सवाल के साथ।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा students का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।